यह दुनिया की एक सबसे बड़े लूजर की है दास्तान उसको था वर्दान फटी रहेगी रमेश रहेगा उपरिशान स्ट्रगलोर कंगाली में ही निकलेगा उसका सारा जीवान और कोई नियबदनसी भाई साब मैं ही हो महान हमेशा हिमत थी लाचार और हौसले थे मेरे बिमार फेलियर के सागर में खाली बड़ा था उमीदों का विछाया जार दरता था यार कहानी का साला निकले का भीया नी कोई सार या मेरे सारे पेन और साक्रिफाइस हो जाएंगे यू बेकार कोई फंक्शन में जाता नहीं था क् कि समझ काम में फसा हूँ ना बै दे बाई डे अकेले काटने को दौरता था यह शेर वंबे और कितनी जोर से चीखू की आपको मेरी आवास तुनाई दे ललचाता था अपनी बेसिक जरूरतों की चीज़ों को देख देख चाय पे जीरा था जो दोस्का रहे थे केक स्टेक अब तो ठान लिया था कितना भी समय मुझे कर दे लाचार इस वार में तो एटलीस नहीं डालने वालों में अपने हदियार तुन्दली थी राहे और रंजाना था सफर किस्मत का क्यू बरसा मुझे बेसा कहर बेजा थी जिन्दगी और खुदा था बेखबर सिन्दगी से आ रहा हूँ मैं हूँ ऐसा लूसर किसी की भी शकल पे नहीं लिखा रहता है उनका सच इसलिए आखे मीच कर मत करना किसी को भी यूही चज़ हो सकता इसलिए खो रहा है वो बार बार अपना धी रज तुनकि शायद अनाज लेने की पैसे भी नहीं कर पा रहा है बिचारा खर्च काम मिलने की चर्चा को अब एक हो गया था अरसा ये वो बादल थे जो गर्जा पर कभी रही था साला बरसा मां को एक छोटी सी खुशकबरी सुना ले सालो मैता तरसा फिर जूड बोल दिया करता था अब मरता क्या ना करता फिर अकेला हुआ तो पता लगा मेरा हिम्मत ही मेरे असली साथी है और इस लड़ाई को लड़ने के लिए मेरा खुद का साथी मेरे लिए काफी है एक अबा जिन्दगी और खुदा था बेखबर सिन्दगी से हारा हूँ मैं हूँ ऐसा लूजर चीखने को मन करता था कोई साला मेरी हालत भी तो देखो कुद्टे जैसे हालोतो मेरा हूँ न जाने कितने महीनों दंग से खाया भी नी था कितने दिनों से मैंने यूनों लेकिन एक बार किसी की मुझ से यह नहीं निकला कि ते को कुछ चाहिए डिनों क्यूंकि असलियत य करनी है मेरे भाय ते को लड़ाई पर देखना सब आ जाएंगे हिस्सा मांगनी जब फसल की होगे कटाई यह जरूरी नहीं किसी घिराय बन जाय अब तेरी सच्चाहिए मैं जानता हूँ कैसे घुट-घुट के जेली है मैंने यह सजा पर दिल कहता था राजा बहुत दाने वाला एक नमबर मजा सब दिखरा हुआ था पर विश्वास्था में फेल नहीं हो सकता चुंकि गर पे भूकी प्यासी धरने पे बैठी है मेरी मा खुद से जंग हार के जाएगा तू कि